सिवान जिले के पचरुखी प्रखंड का मीठा बाजार प्रखंड मुख्यालय से महज 100 मीटर की दूरी पर है, फिर भी यहाँ विकास से कोसों दूर है। यह बाजार वार्ड संख्या छः में आता है। यहाँ की जनता विकास के लिए तरस रही है। यहाँ के लोग कभी मुखिया के पास जा रहे हैं तो कभी वार्ड सदस्य के पास, लेकिन कोई भी इनकी बात सुनने को तैयार नहीं है। इस बाजार में कई प्रतिष्ठित व्यक्ति रहते हैं। मीडिया खतरों के खिलाड़ी के संपादक उमेश गुप्ता, थाने के अधिकारी, प्रखंड एवं अंचल के अधिकारियों का मकान एवं कुछ अधिकारी किराए के मकान में भी रहते हैं। इनको भी बरसात के दिनों में बरसाती पानी एवं नाले के पानी से गुजर कर आना जाना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर नाले की व्यवस्था नहीं है। यहाँ नाला नहीं होने के कारण बारिश होने पर सारा पानी बाजार के बीचों बीच इकट्ठा हो जाता है, जिसके कारण वहाँ आने जाने में रहने वाले लोगों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। गंदे पानी का ठहराव हो जाने के कारण मीठा बाजार के लोग और बाजार करने वाले ग्रामीण और बाजार करने वाले ग्रामीण जनता बदबू से परेशान है। सबसे दिक्कत तो उस समय होता है जब बाजार में चिकन, मटन एवं मछली की बिक्री होती है। इस छः नंबर वार्ड में लोग शुद्ध पानी के लिए भी तरसते हैं। यहाँ पर अभी तक सात निश्चय योजना के तहत जल नल का भी कार्य नहीं हुआ है। आखिर कब तक इस योजना का लाभ यहाँ की जनता को मिलेगा, यह पता नहीं है। मुखिया एवं वार्ड सदस्य का इस पर थोड़ा सा भी नज़र नहीं है। जब इस मसले पर प्रखंड विकास पदाधिकारी से पत्रकारों ने बात किया तो उन्होंने बताया कि यह मामला मेरे संज्ञान में नहीं था, लेकिन आप लोगों के द्वारा यह मामला संज्ञान में आया है। मैं पंचायत सचिव एवं पंचायत के मुखिया तथा वार्ड सदस्य से बात करके जल्द से जल्द इस समस्या का निदान करेंगे।
है कि मीठा बाजार, पचरुखी मीठा बाजार, वार्ड नंबर छः। हम लोग यहाँ के बीडीओ डॉक्टर इस्माइल अंसारी से भी बात किए हैं। यहाँ पे जल नल योजना की कमी है, नाला की कमी है। डीएम साहब से बोला गया, लेकिन अभी तक कोई सुनवाई नहीं है। यहाँ के जनप्रतिनिधि लोग ध्यान नहीं देते हैं, जिसके वजह से जल नल योजना का पानी पीने के लिए लोग तरस रहे हैं। नल जल चालू हुआ ही नहीं है छः नंबर वार्ड में। यहाँ के हम लोग वर्तमान मुखिया जी से बात किए हैं कि यहाँ पे नाला बनवाइए, जल नल योजना बनवाइए, कोई लेकिन सुनते नहीं है, जिसके वजह से हम लोग बीडीओ से बात किए हैं। बीडीओ ने भी आश्वासन दिया, लेकिन बीडीओ का भी काम वही सब झूठा है, कागज़ पे है बस। उसके बाद हम लोग जिला अधिकारी से मांग किए हैं कि नल जल योजना चाहिए, यहाँ पे लोग पानी पीने के लिए तरस रहे हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रहा है। करते हैं धनंजय कुमार शाह, समाजसेवी, भाजपा मंडल मंत्री, कि जल्द से जल्द पचरुखी मीठा बाजार में नाला और जल नल योजना की परमिशन दी जाए।